नमस्ते अरेन सिंग तौमर नाम है मेरा स्वागत है आप सभी का इस वीडियो मेरे एक कहानी फिर से आपके लिए एक इनसान अपने गाउं में रहता था हो गाउं की कुछ दूर यानि तीन से चार किलोमीटर की दूरी पर एक बहुत फेमस मंदिर था तो यह बंदा आस तक उ किसाइड किया घर बापेस चलते हैं रात की समय निकलेंगे यहिसने डियाएकर जैसा इस ने सोच वैशा किया अब रात के दो बजे इसने हाथ में टॉर्च लिए और टॉर्च लेके चल दिया जैसे गाउं से बाखन निकला 10 से 15 कदम चलने के बादिसे आहिसास हुए के का गया और सुभाय होने का इंतजार करने लगा पांस से दस मिनिट के बाद एक बुड़ा व्यक्ति हाथ में दीपक लेके जा रहा था तो इस इंसान ने बुड़े से कहा रहे कहां जा रहे हो बोले मंदिर जा रहा हो बोले पागल है अब बोले हजारों कदम आपको चलना और द तो बैटा क्यों है तू भी चलना मेरे साथ याद रखिए परेसानी कहां आ जाती है परेसानी आजाती है जब आप ज्यादा कैल्कुरेशन कर लेते हैं जब आप मैथमेटिक्स के मास्टर हो जाते हैं जब आप सुरूबात करने से पहले ही इतनी निगेटिविटी अंदर स प्रयास करते हैं कुछ बड़ा सोचने का प्रयास करते हैं उसी समय आपके दिमाग में निगेटिविटी आती है याद रखिए जब भी आप कोई बड़ा काम स्टार्ट करने का सोचते हैं निगेटिविटी ही क्यों दिमाग में आती है क्योंकि आप जो सोचते हैं उसमें 90 परसेंट निगेटिविटी रहती है, इसी लिए हमेशा काम करने से पहले दौनों पहलों को सोचना बहुत जादा जरूरी है, पर किसी को अपने उपर हावी नहीं होने देना, यह दिमाग है, अगर निगेटिव जाएगा, तो निगेटिव ही बाहर देगा, मतलब गारवेज जाएगा, तो जैसा दिमाग में जाएगा, इंस्ट्रक्शन बैसे ही आउटपट मिलेगे, इसी लिए जादा कैलकुलेशन मत करिए, थोड़ी रिस्क भी लीजिए, और याद रखिए, अगर आप बैठी रहेंगे, तो जनाब सिर बैठी रहेंगे, और आप एक कदम चलें जाएगा, और याद रखिए, मन का विस्वास आपको सबसे बहतर बनाता है, क्योंकि मन के हारे हार, मन के दीदेदी, थैंक यू बैरी मच वारफ यू, थैंक यू.